ये इस दोनों पिक्चर को आप देखो कि ये यहाँ पे ये लड़का है और इसको अगर यहाँ से मैसेज आता है, ठीक है, मान लो कि यहाँ पे आ गया मैसेज हाय, ये फट दबर जवाब देगा हेलो, एक तनियो देर न करेगा, चाहे पढ़ते रहे लिखते रहे कुछो करते रहे, ये तुरंत जवाब दे देगा। तो जहां से भी आप उसके साथ कम्युनिकेट कर रहे थे, वीडियो आ जाता है आपके किए हुए करतूत का। जरूरी है, लोग शर्माते हैं कि यार नहीं बात करना चाहिए, ये ऐसे काहे नहीं, काहे नहीं बात करना चाहिए, भारत सरकार तो बेवकूफ ना है। जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार the logical science में। मैं हूं आलोक सिंह आतिश और आज के इस वीडियो सेशन में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं sextortion को। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों ने इसका नाम जरूर सुना होगा, लेकिन कभी इसको गहराई से समझने की कोशिश नहीं करा होगा। कब समझेंगे? तो सर जब इसके लपेटा में आ जाएंगे तब समझेंगे। लेकिन आप सबों को परेशान नहीं होना है। आज के इस वीडियो सेशन से आप sextortion क्या है इसको आसानी से समझ सकते हैं, और अगर एक बार आप अवेयर हो गए तो मेरे ख्याल से आपका इसमें फंसने का चांस बहुत ही कम होता है। तो आइए डिस्कस करते हैं कि आखिर ये है क्या। तो मेरे मित्र ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे जो sextortion लिखा हुआ है इसका सिंपल मीनिंग ये होता है कि किसी के भी प्राइवेट वीडियो, प्राइवेट फोटो को लेकर के सार्वजनिक करने का बार-बार धमकी देना और सार्वजनिक ना करने के बदले जो पीड़ित व्यक्ति है उससे पैसा मांगना, यही क्या है सर? तो अभी के समय में sextortion का परिभाषा है। ऐसे sextortion को लोग कई तरीके से जोड़ के देखते हैं। कहीं ऑफिस में काम कर रहे हैं कोई, या उसके बॉस के द्वारा उसको सेक्सुअली एक्टिविटी के लिए अगर धमकाया जा रहा है तो वो भी sextortion कहीं कैटेगरी में आएगा। कहीं ऑफिस वगैरह में कोई और तरीका है सर, किसी का प्राइवेट वीडियो, किसी का प्राइवेट फोटो लीक हो गया और उस वो मतलब वैसे आदमी के पास पहुंच गया जो मजबूत है, तो वो उसको बार-बार धमका रहा है कि पैसा दो न तो ये फोटो वीडियो हम सब सोशल प्लेटफॉर्म पे डाल देंगे जहां से सभी लोग देखेंगे। तो ये इस तरह से मतलब किसी के प्राइवेट फोटो, प्राइवेट वीडियो, इन सभी को लेकर के किसी को धमकी देना और उससे मतलब सारी चीजों को सार्वजनिक न करने के एवज में पैसा की डिमांड करना, यही क्या है सर? Sextortion है। या फिर कोई ऑफिस में काम वगैरह किया जा रहा है तो उसके बॉस के द्वारा, चाहे मेल हो या फीमेल हो फर्क नहीं पड़ता है, बॉस के द्वारा सेक्सुअल एक्टिविटी के लिए बार-बार डराना, धमकाना या उसके एवज में कुछ काम करने की सलाह देना, ना करने की सलाह देना, ये सब के सब sextortion में आते हैं। अमूमन लोग इसके बारे में बात इसलिए नहीं करते हैं क्योंकि लोग समझते हैं कि ये सेक्स शब्द ही खराब है, इसके बारे में बात ना किया जाए तो ज़्यादा बेटर है। लेकिन मुझे लगता है कि आज के इस बदलते दौर में कहीं ना कहीं इस जो वर्ड है इसका मीनिंग सबको मालूम होना चाहिए, और जब तक अवेयरनेस नहीं रहेगी तब तक लोग इसी तरीके से इन इन तरह के बहुत सारे एक्टिविटीज में फंसते रहेंगे और अपना जान भी गंवाते हैं, पैसा भी गंवाते हैं और इज्जत प्रतिष्ठा तो ऐसे ही चल ही जाता है।
ध्यान में रखिएगा कि sextortion से न सिर्फ फीमेल पीड़ित होती हैं बल्कि मेल भी पीड़ित होते हैं, और sextortion से पीड़ित होने के मामले में मेल और फीमेल दोनों का बराबरी का हिस्सेदारी होता है। आप कहेंगे इसमें क्या होता है? तो मेरे मित्र, जो जनरली मैंने आपको समझाया कि किसी के भी प्राइवेट फोटो, प्राइवेट वीडियो को सार्वजनिक करने के एवज में पैसा मांगना या उसको धमकाना sextortion कहलाता है। तो सवाल ये है कि ये प्राइवेट वीडियो, प्राइवेट फोटो कहां से आ जाते हैं लोगों को? ऐसा क्या हो गया है कि लोग किसी का भी प्राइवेट वीडियो या प्राइवेट फोटो वगैरह निकाल करके अपने पास ले लेता है और उसको धमकाना शुरू कर देता है? तो ऐसा हुआ कुछ नहीं। एक्चुअली जो लोग फंसते हैं वो अपने हार्मोन पे कंट्रोल न रखने के वजह से फंसते हैं। आप कहेंगे ये क्या बोल रहे हैं? तो मेरे मित्र, आप सबों को मालूम है कि हम लोग 21वीं सदी में जी रहे हैं और आज का जो समय है वो इंटरनेट का है, और कहीं ना कहीं हर एक यूथ के पास इंटरनेट से परिपूर्ण मोबाइल फोन अवेलेबल है, जिसमें बहुत सारे ऐप्स हैं, बहुत सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म हैं। अगर कुछ पॉपुलर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म की बात करें तो मुझे तो तीन का नाम बहुत अच्छे से याद रहता है। पहला आपका फेसबुक, दूसरा आपका व्हाट्सएप और साथ ही इंस्टाग्राम। इंस्टाग्राम तो अभी आ गया है सर, पहले से भी था, ऐसा नहीं है कि नहीं था, पहले से भी था, लेकिन प्रचलन में अभी ज्यादा आया है टिकटॉक के बाद। अब इन सभी प्लेटफॉर्म, इसके अलावे भी और भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है, ऐसा नहीं है, बहुत सारे हैं। स्नैपचैट है, तो वीगो है, कौन कौन है, वीवो है, क्या क्या है पता नहीं, लेकिन जो भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है, इवन उन सभी में आप एक कॉमन फीचर देखेंगे। वो कॉमन फीचर क्या है? तो आप किसी के साथ भी क्या कर सकते हैं, चैट कर सकते हैं, और क्या कर सकते हैं तो सर ऑडियो कॉल कर सकते हैं, हाँ, और क्या कर सकते हैं तो वीडियो कॉल कर सकते हैं। और आपके जीवन को बर्बाद करने के लिए ये तीन चीज इनफ है। अगर आप बेरोजगार बैठे हुए हैं और आपके हाथ में मोबाइल है तो आप इस तीन चीज में फंस जाइए सर, आपका जिंदगी और पूरी तरह से सफाचट हो जाए। तो किसी भी इंसान को बर्बाद करने के लिए ये तीन चीज काफी है सर, याद रखिएगा, chat, audio call, video call. अब होता क्या है अमूमन कि जनरली जो ये आप sextortion का मामला सुनते हैं, sextortion का मामला सुनते हैं, अभी हाल ही में उजागर हुआ है सर, राजस्थान का एक पूरा गांव जो है वो sextortion के स्कैम में शामिल है, और महाराष्ट्र का दो, पूना का कहीं का दो युवक भी इसमें फांसी लगा करके सर अपना सुसाइड कर लिया था, मर गया था सर। तो ये जो sextortion का मसला है इसमें अमूमन 22 से लेकर के 25 वर्ष तक के जो यूथ हैं ज्यादा फंसते हैं, और सर जो बहुत ज्यादा बुद्धिमान है इसके अपर एज वाले भी वो भी फंसते हैं। इसमें होता क्या है तो जनरली <clears throat> फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम पे क्या होता है सर कि आप फेक आईडी भी बड़े ही आसानी से बना सकते हैं। इन सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे फेक आईडी बनाना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है।
अब फेक आईडी जब बनता है तो सर वो मेल का भी हो सकता है, फीमेल का भी हो सकता है। फेक आईडी मेल के नाम से भी बन सकता है, फीमेल के नाम से भी बन सकता है। अब कोई लड़का है और उसको मतलब ये सब चीज करना है तो जाहिर सी बात है कि वो अपने आप को फीमेल रिप्रेजेंट करना चाहेगा, क्योंकि उसको तो सामने वाले आदमी को सर फंसाना है और सबको मालूम है कि मेल फीमेल से क्या होगा सर, अट्रैक्ट हो जाएगा, और फीमेल जो है वो मेल से अट्रैक्ट हो जाएगा। ये तो मतलब आप कह सकते हो कि ह्यूमन का नेचर है, ऐसा होता ही। अगर नहीं हो रहा है तो सर वो प्रॉब्लम है, फिर ह्यूमन ही नहीं है, क्योंकि बायोलॉजिकल प्रोसेस है, इस पे किसी का कंट्रोल नहीं है, इसलिए इसमें बहुत ज्यादा बुद्धियार और होशियार बनने की जरूरत नहीं है सर, ये सबके साथ होता है। कोई भी रहे, संत रहे, महासंत रहे, क्योंकि कोई भी संत महासंत या कुछ भी अपने जीवन के किसी पड़ाव में बने हैं तो कहीं ना कहीं अपना सारा चीज देखा है उन्होंने, क्योंकि हर एक के स्टेज में, हर एक के जीवन में सर बाल्यावस्था आता है, युवावस्था आता है सर, लड़कपन आता है, गृहस्थ वाली अवस्था आती है, फिर बुढ़ापा आता है। तो कहीं ना कहीं हर इंसान इस फेज से गुजरता है सर। और जिस चीज को आप डिस्कस कर रहे हैं ये आपके लिए नया है ऐसा कभी ना सोचना सर, आपके पिछले जनरेशन के लिए भी था, आगे वाले जनरेशन के लिए भी है और अभी के लिए भी है। जरूरी क्या है तो सर अपने ऊपर संयम रखने की, अपने हार्मोन के ऊपर कंट्रोल रखने की, अपने ब्रेन को सर मजबूत करने की। ध्यान दीजिएगा कि मेल और फीमेल फेक आईडी बनाते हैं, ठीक है सर। अब ये क्या करते हैं कि अगर मेल है तो सर वो क्या करेगा, तो सर किसी फीमेल को, किसी फीमेल को अजनबी, क्योंकि किसी को भी फ्रेंड रिक्वेस्ट भेज सकते हो, अब तो हालांकि बहुत सारा सिक्योरिटी आ गया है तो सजेशन में नहीं आता है, लेकिन फिर भी लोग ट्रैप होते हैं। तो किसी को <clears throat> आपने क्या किया तो सर मैसेज रिक्वेस्ट भेज दिया या फ्रेंड रिक्वेस्ट भेज दिया। अब सपोज करो ये इस दोनों पिक्चर को आप देखो कि ये यहां पे ये लड़का है और इसको अगर यहां से मैसेज आता है, ठीक है, मान लो कि यहां पे आ गया मैसेज हाय, ये फट दबर जवाब देगा हेलो, एक तनियो देर न करेगा, चाहे पढ़ते रहे लिखते रहे कुछो करते रहे, ये तुरंत जवाब दे देगा। इधर से हाय, ये तुरंत हेलो, अब उधर से how are you, I am fine. अब फिर दो चार बार बात होगा, दो चार मिनट, अब जो भी हो, उसके बाद, उसके बाद सर नंबर शेयरिंग होगा। तो ये मेल है तो ये तो बेचारा अपने हार्मोन से परेशान है, तो परेशान आत्मा है हार्मोन से सर, इसको ये मालूम ही नहीं है ससुरा कि जो हार्मोन का उपा, उतार चढ़ाव हो रहा है ये एक बायोलॉजिकल सिस्टम है, और जिस एज में ये जी रहे हैं सर उसमें क्या होगा, तो सर कंट्रोल करना बहुत जरूरी है, क्योंकि यहां पे आपको समझने की जरूरत है कि जिस मसला के लिए आप उथल पुथल में अपना जिंदगी जी रहे हैं वो मसला कोई बहुत बड़ा चीज नहीं है। अभी आपका ध्यान कहां होना चाहिए था? तो सर हमारे लक्ष्य पे होना चाहिए था, लेकिन क्या करेंगे सर, बायोलॉजिकल प्रोसेस, बायोलॉजिकली उतार चढ़ाव को सर यहां पे एक्सप्लेन नहीं किया जा सकता है। तब क्या होता है तो सर तब यहां पे बातचीत का सिलसिला चालू होता है। फिर दो चार दिन के बाद सर, फिर दो चार दिन के बाद कॉल जो है ऑडियो कॉल, चैट तो कखनिए चल गया सर, अब ऑडियो कॉल पे आ जाइए। ऑडियो कॉल भी सर चला चार पांच दिन, उसके बाद वीडियो कॉल पे। अब वीडियो कॉल पे आइए तो सर पूरे नाइट जो है बस बैठ करके यही करना है, बतियाना ही है कि तो हम तो ताजमहल बना देंगे, बड़ा बड़ा रोड खड़ा हो जाएगा, बहुत सारा चीज एकदम पूरा। अब इसमें क्या होता है कि सर कुछ वल्गरिटी यहां पे प्रस्तुत किए जाते हैं, चाहे इसकी ओर से की जाए या फिर इसकी ओर से की जाए। ध्यान में रखिएगा कि मैसेज इनके तरफ से आया है तो सर इनके लिए तो ये स्ट्रेंजर था, स्ट्रेंजर बोले तो अजनबी था, लेकिन ये बेचारा ये सोच करके यहां पे जुड़े हुए हैं कि सामने जो है वो क्या है, तो सामने सर फीमेल है। जाहिर सी बात है कि यहां पे अट्रैक्शन तो होगा ही। अब जब ये यहां पे जुड़े हुए हैं सर तो इनको मालूम है कि जो दूसरे साइड में है वो फीमेल है, लेकिन यहां पे ये स्ट्रेंजर जो है वो क्या है सर, तो सर मेल है। क्या है, मेल है। जब आप वीडियो कॉल करते हैं तो आपको अलग-अलग तरह के वीडियोस दिखाए जाते हैं, उसका पूरा तित्तम सेट रहता है सर, पूरा सिस्टम एकदम लगा हुआ रहता है कि किस मोबाइल पे फोन आएगा, कब क्या प्ले करना, वो सारी चीजें सेट रहता है सर। जब वीडियो कॉल जाता है तो सर यहां पे सारी चीजें प्ले होते रहती है और लड़का यहां पे सर, तो सर ये तो एकदम मतलब कह सकते हो कि दूसरे दुनिया में चला जाता है, इनको पता भी नहीं चलता है जो इधर स्ट्रेंजर बैठा हुआ है उसके सामने भी एक अलग कैमरा होता है, चेहरा सहित बबुआ फोटो और वीडियो दोनों एकदम स्क्रीनशॉट के साथ तैयार हो जाता है। जैसे ही वीडियो कॉल कटा, आपके मैसेंजर पे, आपके जो भी जहां से भी आप मैसेज कर रहे थे, जहां से भी आप उसके साथ कम्युनिकेट कर रहे थे, वीडियो आ जाता है आपके किए हुए करतूत का। अब आपका दिमाग तो सर सनक जाता है, लगता है सर पैरवा के नीचे से धरतिया चल गया। फिर आता है सर आपको क्या, फिर आता है आपको अननोन नंबर से कॉल। फिर क्या आता है, अननोन नंबर से कॉल आता है और यहां पे आपको बोला जाता है कि बाबू जो आपने प्राइवेट वीडियो, जो आपने प्राइवेट वीडियो और साथ ही प्राइवेट फोटो देखा है अपना खुद का, वही प्राइवेट वीडियो और प्राइवेट फोटो जो है हम क्या करने जा रहे हैं, तो सोशल मीडिया पे वायरल करने जा रहे हैं। क्या करने जा रहे हैं? सोशल मीडिया पे वायरल करने जा रहे हैं। इतना सुनने के बाद जो है अगला आदमी का हाथ पांव फूलना शुरू हो जाता है। अब वो इंसान यहां पे दो चीज करेगा, या तो जो स्ट्रेंजर अजनबी आदमी कहेगा जहां से कॉल आया है उसका बात मान लेगा, जितना उसको पैसा चाहिए उसको पैसा दे देगा, लेकिन फिर भी गारंटी ना है कि आपके वीडियो का फर्स्ट कॉपी डिलीट कर दिया जाएगा। तो आप पैसा दे के भी यहां पे बेवकूफ बन रहे हैं। दूसरा, अगर नहीं देते हैं तो ये अननोन को क्या लग रहा है, वो आपका वीडियो वायरल कर देगा। फिर क्या होगा सर? फिर हम तो समाज में सर मुंह दिखाने लायक ही नहीं रहेंगे। आप हो जाइएगा मेंटली परेशान। साइबर की दुनिया में इसको साइबर क्राइम बोला जाता है। और इस तरह से हरास हरासिंग जो है ये क्या कहलाता है सर? Sextortion कहलाता है। तो सर सवाल यहां पे ये है कि इस तरह से बचा कैसे जाए, क्योंकि ये बायोलॉजिकली प्रोसेस तो हर किसी के बॉडी में होता है। तो मेरे मित्र, क्या जरूरी है हमको अनजान आदमी से बात करने की? क्या आपके आसपास में या फिर आपका जो परिवार है वो आपसे प्यार नहीं करता है? आसपास के लोग आपको चाहते नहीं है? चाहत का मतलब किसी और सेंस में नहीं लो यार, जैसे किसी और सेंस में लोगे तो इस तरह के पर्चे में पड़ेगे ही पड़ोगे, इसका कोई गारंटी नहीं है। सर जब आपके माँ बाप आपसे प्यार करते हैं, आपके फैमिली वाले आपसे प्यार करते हैं, आपके दोस्त आपसे प्यार करते हैं, अब सब प्यार करिए रहा है तो जरूरी है कि राजस्थान के, यहाँ बनारस के, इलाहाबाद का कोई स्ट्रेंजर आपके साथ दोस्त हो या आपकी दोस्तीनी हो, फिर आप उससे बात करेंगे तभी आपका जीवन सफल होगा। अच्छा चलो कुछ देर के लिए बात कर भी लिया, क्या जरूरी है सर इतना उफान मारने की कि हम ताजमहल बनवा देंगे या हम ये कर देंगे? अरे भाई, जनरली इस इस काम में 22 से 25 वर्ष के जो लड़के होते हैं वो फंसते हैं। तो मेरे मित्र समझने की जरूरत है, ये हार्मोनल इंबैलेंस के चलते या आप कह सकते हो हार्मोन के इस उथल पुथल के चलते आप खुद को फंसा रहे हो। तो कहीं ना कहीं अगर आप अपने इज्जत को, आप अपने पैसा को, आप अपने मर्यादा को सेव करना चाहते हैं तो मेरी तो यही सलाह रहेगी कि आप इस तरह के stranger message, call, fraud call से जरूर बचे सर, नहीं तो आप बहुत ही भयंकर परेशानी में पड़ सकते हैं। तो जो sextortion का पूरा मामला होता है सर वो कुछ इसी तरह से होता है। आपको कोई स्ट्रेंजर कम्युनिकेट करता है, आपके साथ कम्युनिकेट करना चाहता है, आप उसके भावना में बहते हो, फिर इतना बह जाते हो कि फिर पता नहीं चलता है कि बहते बहते हम कहां चले आए, और जब किनारा मिलता है तो पता चलता है सारा चीज लूट गया है। तो मेरे मित्र जो sextortion होता है उसका पूरा का पूरा यही चीज होता है। अब दो चीज हैं, मान लो अगर गलती से आप इस पर्चे में पड़ भी गए।
तो उपाय क्या है, क्या किया जाए जो इससे बच सकते हैं? तो मेरे मित्र यहाँ पे उपाय कुछ नहीं है। पहला चीज, बहुत सारे मित्र कहेंगे कि सर आप ऐसे क्यों बोल रहे हैं, ऐसा इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि आज के समय में इस वर्ड का अवेयरनेस बहुत ही जरूरी है। लोग शर्माते हैं कि यार नहीं बात करना चाहिए, ये ऐसे काहे नहीं, काहे नहीं बात करना चाहिए। भारत सरकार तो बेवकूफ ना है कि वो आपको किताब में पढ़ने के लिए दे रहा है। इतना बेवकूफ तो सरकार नहीं है। अगर इतना ही खराब था तो नहीं देता, और अगर अच्छा है इसके चलते हमको परेशानी का सामना कर सकता है तो ऑब्वियसली चर्चा होनी चाहिए। तो मेरे मित्र जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि अगर बाय द वे इस तरह का कांड हो जाता है सर, बाय द वे इस तरह का कांड हो जाता है और आपसे पैसे का डिमांड किया जाता है, तो पहला चीज तो आप सर इसको जाकर के साइबर क्राइम के साइबर क्राइम के अकॉर्डिंग सर आप एफआईआर कीजिए। साइबर क्राइम के अकॉर्डिंग आप सर एफआईआर कीजिए, या आप जाइए अपने थाना में और सर वहां पे रिपोर्ट कीजिए कि हमारे साथ इस इस तरह का प्रॉब्लम हो रहा है, हम इस समस्या से जूझ रहे हैं। और साथ ही अपने फैमिली वाले को जरूर बताइए। हाँ मुझे मालूम है कि सर मुंह काला करके कैसे जाएंगे फैमिली वाले के पास। तो मेरे मित्र अगर आप फैमिली वाले के पास नहीं भी जाते हो तो भी आपके फैमिली वाले जानेंगे, और अगर आप खुद से बताते हो तो कहीं ना कहीं आपको एक बूस्ट और हिम्मत जरूर मिलेगा। भले ही आपको शुरुआती दौर में डांट सुनना पड़ेगा, हो सकता है कि दो चार लाठी भी चल जाए सर, लेकिन साथ फैमिली वाला ही देगा, साथ कोई दूसरा आदमी नहीं देगा। और याद रखना कि इस सब मैटर में दूसरा आदमी इसलिए साथ नहीं देता कि अपना इज्जत सबको प्यारा होता है सर, और कोई नहीं चाहता है अपना इज्जत कमाना। तो अगर किसी भी तरीके से आप इसमें फंस जाते, पहला चीज तो फंसना नहीं है, कोई भी स्ट्रेंजर हो, कोई भी मोह माया चेला, सब चीज मोह माया है। जब जिंदगी के एक पड़ाव में आओगे, 25 वर्ष के बाद जब आप अ, अगले लाइफ के फेज में रखोगे सर अपना पैर, तो वहां पे आपको सिर्फ एक ही चीज समझ में आएगा कि इस दुनिया में सफलता से बड़ी और कोई खुशी नहीं होती। और ये सब चीज जो है सर, ये लाइफ में कई बार आपको मौका देती है, लाइफ भी आपको मौका देती है। और एक बात याद रखिएगा सर कि reproduction is very important process for all the species which are survive in this lithosphere. जितने भी स्पीसीज प्रजाति को आप देख रहे हैं, सभी के लिए रिप्रोडक्शन बहुत ही जरूरी होता है, बिकॉज बगैर रिप्रोडक्शन के किसी भी स्पीसीज का वंश ही नहीं चलता है, खानदान ही नहीं चलता है।
और अगर किसी भी स्पीसीज का वंश ना चले, फैमिली बड़ा ना हो, उसका पॉपुलेशन इंक्रीज ना करे, तो आप खुद ही सोचिए कि दुनिया कहाँ चला जाएगा। आदमी जो है वो कुत्ता से हेल्प लेने जाएगा। जैसे अभी किसी के घर में अगर चीनी वगैरह खत्म हो जाता है तो पड़ोसी से ले लेता है। अगर रिप्रोडक्शन की प्रोसेस ना हो, जितना आदमी है उतने रह जाए सर, तो क्या होगा? तो सर जानवर भर जाएंगे। आपके आसपास में कौन रहेगा? कुत्ता रहेगा, बिलाई रहेगा, गाय रहेगा, भैंस रहेगा सर। तो आपका अगर चीनी खत्म होगा तो आप क्या जाइए कुतबा कहने कि एक कप चीनी दे दो, ऐसा संभव है? न है। तो जिसके लिए यूथ में आकर के लोग परेशान हो जाते हैं अपने हार्मोनल, अपने बॉडी में होने वाले हार्मोनल चेंजेस को लेकर के, तो कहीं ना कहीं आपको यहाँ पे मैच्योर होना होगा सर। और मैच्योरिटी इस तरह से आपको दिखाना होगा कि आपको अपने हार्मोन पे बैलेंस रखना होगा। बात बाकी रिप्रोडक्शन के प्रोसेस के लिए सर पूरा लाइफ खाली है और मतलब हर एक इंसान कभी ना कभी इस फेज से जरूर गुजरता है, तो इसमें शर्माने वाली कोई बात नहीं है, इसमें आपको शर्मिंदगी महसूस नहीं होना चाहिए। तो मैं ये कह रहा था कि अगर आप किसी भी तरीके से इसमें फंस जाते हैं, एक तो फंसना नहीं है, अगर फंस गए तो आप साइबर पुलिस के पास जा सकते हैं, वहां पे अपना जो भी प्रॉब्लम है उसको रिपोर्ट कर सकते हैं। फैमिली को जरूर बताइए कि हमारे साथ इस तरह का कांड हो गया, भले ही दो चार लाठी पड़ेगा लेकिन फैमिली का सपोर्ट आपको मिलेगा, ठीक है सर। और साथ में जो सबसे जरूरी चीज है वो ये कि अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे किसी भी अजनबी वगैरह का फोन कॉल रिसीव मत कीजिए, किसी से भी बहुत ज्यादा दोस्ती करने की जरूरत नहीं है सर, क्योंकि दुनिया बहुत ही गड़बड़ चल रहा है और इस दुनिया में जितना अपने आप को सहेज के रखेंगे लाइफ उसका, लाइफ आपका उतना ही अच्छे से कटेगा। तो उम्मीद है कि आप sextortion का मतलब समझ गए होंगे और अगर बुरी तरह से फंस जाते हैं तो फिर क्या करना चाहिए, और साथ में आप इसके बारे में अवेयर भी हो गए होंगे। तो अगर आपके आसपास में भी अगर कोई लोग या आपका कोई दोस्त इस तरह के मसला में पड़ा हुआ है तो कहीं ना कहीं उसको कोशिश कीजिएगा कि ये जो प्रोसेस है ये पूरी तरह से बेफिजूल है और इसका मतलब ये होता है, इसको समझाने का कोशिश कीजिएगा। साथ ही उम्मीद करते हैं कि sextortion kya hota hai इसको आप आसानी से समझ पाए होंगे। तो उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा और हाँ, अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिएगा ताकि इस तरह के किसी भी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे और आप उसको सबसे पहले देख पाओ। मिलते हैं फिर अगले सेशन में, तब तक के लिए best of luck, thank you, have a nice day.